Hello everyone, I am Amit Tiwari from amittiwari.net और ये है Google Ads सीरीज का सेकंड पार्ट। आज के इस सेकंड पार्ट में हम Google Ads में Keyword Match Types को सीखेंगे। अलग-अलग टाइप के Keyword Match Types क्या होते हैं, इनकी क्या इंपॉर्टेंस है और कैसे इन्हें आप यूज कर सकते हैं। इस सीरीज के फर्स्ट पार्ट में हमने Google Ads में Ad Rank के कॉन्सेप्ट को समझा था, कैसे कोई एक कंपनी का एड बाकी कंपेटिटर के एड्स के कंपैरिजन में ऊपर या फिर नीचे दिखाया जाता है, कौन से वो फैक्टर होते हैं जो आपके एड को टॉप पोजीशन पर ला सकते हैं और कैसे आप Ad Rank को यूज करके अपने एड कैंपेन के बजट में भी बचत कर सकते हैं। ये सारी बातें की थी हमने फर्स्ट पार्ट में। अगर अभी तक आपने इस पार्ट को नहीं देखा है तो इसका लिंक आपको इस वीडियो के टॉप राइट कॉर्नर में दिखाई दे रहा होगा, आप जाकर इसे देख सकते हैं। सो, आज के वीडियो में हम Keyword Match Type को देखने जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले हो सकता है कि आपके दिमाग में सवाल आए कि Keyword Match Type से पहले मुझे कीवर्ड रिसर्च के बारे में आपको बताना चाहिए। लेकिन एक्चुअली में कीवर्ड रिसर्च एक बाद में होने वाली प्रोसेस है, जिसको देखने से पहले हम Google Ads अकाउंट बनाना सीखेंगे और Google Ads अकाउंट बनाने के बाद हम उसमें कीवर्ड रिसर्च टूल को देखेंगे, कीवर्ड प्लानर टूल जिसका नाम है, जिसे हम यूज कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले Keyword Match Type के कॉन्सेप्ट को समझना बहुत जरूरी है। अभी मैं जानबूझकर Google Ads के डैशबोर्ड में आपको नहीं लेकर जा रहा हूं, क्योंकि जैसे ही मैं Google Ads का डैशबोर्ड आपको दिखाऊंगा आप तुरंत ही जाकर यहां क्लिक करते हैं, वहां क्लिक करते हैं और कैंपेन बनाने की तरफ फोकस करेंगे। लेकिन किसी भी काम को करने से पहले उसकी प्लानिंग बहुत जरूरी है। जैसा कि मैंने पहले पार्ट में ही कहा था कि Google Ads को रन करना अपने आप में बहुत बड़ी बात नहीं है, यहां क्लिक करो वहां क्लिक करो हो जाता है, लेकिन एक सक्सेसफुल कैंपेन उसके एक्शन से नहीं, उसकी प्लानिंग से डिसाइड होता है। सो, इससे पहले कि आप अपने अकाउंट पर जाकर अपने ऐड को बनाना शुरू करें, इस Keyword Match Type को समझना बहुत जरूरी है। Keyword Match Type एक यूनिक कॉन्सेप्ट है जो एसईओ में नहीं होती है, सिर्फ Google Ads के अंदर पाई जाती है। Keyword Match Type के जरिए Google Ads आपको एक ऑप्शन देता है कि आप कितनी ऑडियंस तक पहुंचना चाहते हैं और कितना बजट खर्च करना चाहते हैं, किस टाइप की ऑडियंस तक पहुंचना चाहते हैं। इस सारी की सारी चीजों के ऊपर आप कंट्रोल कर सकते हैं, अपने बजट के खर्च को रोक सकते हैं और अपनी ऑडियंस के एक्सपेंशन को भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। गूगल आपको तीन टाइप के Keyword Match Type देता है। नंबर एक है ब्रॉड मैच, नंबर दो है फ्रेज मैच और नंबर तीन है एग्जैक्ट मैच। नाउ इन तीनों कॉन्सेप्ट को समझते हैं। जब हम एक एड रन करते हैं तो हम गूगल को प्रोवाइड करते हैं एक कीवर्ड जिस पर हम अपना एड रन करना चाहते हैं, और जब यूजर किसी प्रोडक्ट को सर्च करता है तो वो गूगल को प्रोवाइड करता है एक सर्च क्वेरी। सो यूजर जो हमें दे रहा है वो है सर्च क्वेरी और हम जो गूगल को दे रहे हैं वो है कीवर्ड। नाउ जब हमारा कीवर्ड और यूजर की सर्च क्वेरी इन दोनों का इंटेंशन मैच करता है और एड दिखाई देता है तो उसे बोलते हैं Broad Match keyword मैचिंग। जब हमारा कीवर्ड और यूजर के दिए हुए सर्च क्वेरी का मीनिंग सेम होता है तो उसे बोलते हैं फ्रेज मैच। और जब हमारे कीवर्ड और यूजर की सर्च क्वेरी के बीच के वर्ड्स भी मैच करते हैं तो उसे बोलते हैं एग्जैक्ट मैच। नाउ ये तो हो गया टेक्निकल डेफिनेशन। अभी I know थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, इसीलिए इसे एक एग्जांपल के साथ में समझ लेते हैं। इमेजिन करिए कि आपकी इलेक्ट्रिक गिटार की शॉप है, आप अपनी शॉप के लिए एड रन करना चाहते हैं, तो आप क्या कीवर्ड देंगे? Electric guitar.
नाउ अगर कोई एक यूजर आता है गूगल पर और सर्च करता है गिटार एक्सेसरीज या फिर गिटार पेडल, तो यहाँ पर वो इलेक्ट्रिक गिटार वर्ड एग्जैक्टली नहीं सर्च कर रहा है, लेकिन इलेक्ट्रिक गिटार की जो शॉप होगी उस पर गिटार पेडल्स भी मिलते होंगे और गिटार एक्सेसरीज भी मिलती होंगी। तो अगर हम broad match keyword match type को यूज करते हैं तो गूगल गिटार एक्सेसरीज नाम के इस सर्च के लिए भी इलेक्ट्रिक गिटार वाले ऐड दिखा सकता है, बिकॉज गूगल को ऐसा फील हो रहा है, उसके सिस्टम को लग रहा है कि जो भी गिटार एक्सेसरीज सर्च कर रहा है वो इलेक्ट्रिक गिटार वाली शॉप पर जाकर वहां पर प्रोडक्ट को परचेज कर सकता है। यहां पर आपका बेनिफिट ये होगा कि आपने सही कीवर्ड को नहीं यूज किया, आपने प्रॉपर कीवर्ड रिसर्च नहीं किया, आपने अपनी ऑडियंस को नहीं समझा है, लेकिन फिर भी सही ऑडियंस गूगल ढूंढकर आपके पास ला रहा है। ये बेनिफिट है, इससे आपके एड को ज्यादा रीच मिल रही है, आपको ज्यादा कस्टमर मिलने के चांसेस हो रहे हैं, ये बेनिफिट है। नुकसान ये है कि कई बार आपके एड ऐसे भी लोगों को दिखाए जा सकते हैं जिनका आपके कीवर्ड से कोई लेना देना नहीं है। मे बी आप इलेक्ट्रिक गिटार की शॉप नहीं रन करते हैं, आपकी मैन्युफैक्चरिंग है और आपने इलेक्ट्रिक गिटार वर्ड को इसलिए यूज किया बिकॉज आप पूरा का पूरा गिटार बेचना चाहते हैं, आप एक्सेसरीज में डील ही नहीं करते हैं। सो, ऐसे में आप गूगल को सिर्फ इलेक्ट्रिक गिटार कीवर्ड दे रहे हैं, लेकिन वो गिटार एक्सेसरीज वाले जो क्लाइंट ज्यादा पैसे नहीं खर्च करेंगे उनको भी आपके ऐड दिखा रहे हैं। और इस तरह की ऑडियंस जो आपके काम की नहीं है, जो आपके प्रोडक्ट को परचेज नहीं करेगी, सिर्फ एक्सेसरीज जिसको चाहिए, उसको भी जब आपके ऐड दिखाई देते हैं तो आपका जो ऐड है उसका स्पेंड बढ़ जाता है, लेकिन आपको रेवेन्यू नहीं होता बिकॉज ऑडियंस सही टाइप की नहीं आ रही है। So broad match keyword type में आपके ऐड की रीच बढ़ रही है, लेकिन आपको सही टाइप की ऑडियंस नहीं मिल रही है और कहीं ना कहीं आपका जो ऐड है उसका खर्च भी ज्यादा हो रहा है। सेकेंड मैच टाइप है phrase match टाइप, जहां पर गूगल आपके कीवर्ड और यूजर की सर्च क्वेरी दोनों के बीच के मीनिंग को देखता है। अगर वो मीनिंग मैच हो रहा है तो फिर आपका ऐड दिखाया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर यूजर सर्च करता है चीप इलेक्ट्रिक गिटार या फिर इलेक्ट्रिक गिटार रिव्यूज, तो आपका ऐड दिखाया जा सकता है, बिकॉज अगर कोई इलेक्ट्रिक गिटार रिव्यूज सर्च कर रहा है तो वो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिक गिटार को परचेज भी कर सकता है और आपके ऐड वहां पर ट्रिगर हो जाएंगे। इस तरह के Keyword Match Type में जो आपका कीवर्ड है वो ज्यादा अच्छे टाइप के रिजल्ट्स निकालता है, वो बहुत ही ज्यादा मीनिंगलेस यूजर्स को, मीनिंगलेस सर्च क्वेरीज को अट्रैक्ट नहीं करता है, आपका कंट्रोल ज्यादा बेटर होता है। ये ऑप्शन आपको अच्छा रिजल्ट दे सकता है, लेकिन साथ ही में जो आपकी रीच है वो broad match keyword match type से थोड़ी सी कम हो जाती है, ये इसका नुकसान है। इसके बाद थर्ड Keyword Match Type है exact match keyword टाइप, जहां पर सिर्फ आपके दिए हुए कीवर्ड के वर्ड्स के बेस पर ही आपका एड ट्रिगर होता है। अगर मेरा कीवर्ड है इलेक्ट्रिक गिटार, तो आपकी जो एड है वो electric guitar, guitar electric, buy electric guitar, सिर्फ इस तरह के ऐसे सर्च टर्म्स के लिए दिखाए जाएंगे जहां पर इलेक्ट्रिक और गिटार दोनों हैं। अगर इलेक्ट्रिक और गिटार दोनों वर्ड नहीं हैं किसी भी यूजर की सर्च क्वेरी में, तो फिर ऐड नहीं दिखाया जाएगा। So exact match keyword type आपके ऐड की रीच को बहुत लिमिटेड कर देता है, लेकिन साथ ही में बजट का जो इधर उधर फालतू के सर्च टर्म पर खर्च किया जाना है उसको भी कंट्रोल कर देता है। ये था इन तीनों Keyword Match Type का इंट्रोडक्शन, लेकिन इन्हें यूज कैसे करना है। जब भी आप Google Ads में अपने कीवर्ड को नॉर्मली ऐसे ही लिख देते हैं प्लेन सिंपल तरीके से, तो ये बन जाता है Broad Match keyword type. अगर आप अपने कीवर्ड को फ्रेज मैच स्टाइल में यूज करना चाहते हैं तो आपको अपने कीवर्ड को डबल कोटेशन मार्क के अंदर रखना पड़ेगा इस तरह से। अगर आप अपने किसी कीवर्ड को एग्जैक्ट मैच तरीके से यूज करना चाहते हैं तो फिर इसे बड़े वाले ब्रैकेट के अंदर रखना पड़ेगा और अब ये सेम कीवर्ड जो है वो आपका बन जाता है exact match keyword. Now broad match, phrase match और एग्जैक्ट मैच, इन तीनों Keyword Match Type में कोई भी सबसे अच्छा नहीं है। ये आपकी सिचुएशन पर, आपके कैंपेन की रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। अगर आपका कीवर्ड रिसर्च बहुत सॉलिड है, अगर आपको पता है कि मुझे एग्जैक्टली इसी कीवर्ड पर एड रन करना है, किसी और दूसरे इधर उधर वेरिएशन पर नहीं जाना है, एंड I am sure कि मेरा एड अच्छे रिजल्ट्स लेकर आएगा ही आएगा, तो मुझे एग्जैक्ट मैच टाइप का Keyword Match Type यूज करना चाहिए, जिससे मेरा बजट कंट्रोल में रहेगा और मेरे पास सेल आती रहेगी। लेकिन अगर अभी तक आपने कीवर्ड रिसर्च बहुत ज्यादा नहीं किया है, अगर आपका कीवर्ड रिसर्च पर कॉन्फिडेंस उतना अच्छा नहीं है, या आप किसी ऐसी इंडस्ट्री पर हैं जहां पर एग्जैक्ट मैच लोग नहीं करते हैं, for example hardware related ads जहां पर लोगों को प्रोडक्ट के नाम सही से पता ही नहीं होते हैं, वो गेस करना चाहते हैं, वहां पर आप फ्रेज मैच को या फिर Broad Match keyword type को यूज कर सकते हैं, जिसमें आपका एड स्पेंड थोड़ा सा ज्यादा होगा, लेकिन साथ ही में आपको सेल मिलेगी, आपको लीड मिलेगी और आपके एड रन करने का बेनिफिट होगा। इतना भी क्या कंट्रोल करना अपनी ऑडियंस को कि आपकी सेल ही ना हो, एड का पूरा फायदा ही खत्म हो जाएगा। Now broad match, phrase match और एग्जैक्ट मैच, इन तीनों Keyword Match Types के बारे में इनको कैसे यूज करना है, इनके लिए कैसे एड रन करना है ताकि आपको रिजल्ट भी अच्छे मिले और आपका बजट भी खत्म हो, इन सभी चीजों के बारे में आगे आने वाले पार्ट्स के अंदर बात होती रहेगी। लेकिन इससे पहले कि Google Ads के डैशबोर्ड के अंदर हम जंप करें, आपको Keyword Match Type को समझना बहुत जरूरी है। मिलते हैं अगले पार्ट में और हम जानेंगे कि अकाउंट की अपनी हायरार्की कैसे होती है, कैंपेन क्या होता है, एड ग्रुप क्या होता है, एड्स क्या होते हैं और इनका अपना खुद का रिलेशन कैसे बैलेंस करके रखना चाहिए। मिलते हैं अगले पार्ट में जल्दी। Thank you so much for watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari.net and I will see you next time. Take care.